जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं Class-10th का ये सोशल साइंस का अर्थशास्त्र का चैप्टर नंबर सेवन उपभोक्ता जागरण एवं संरक्षण ये चैप्टर है। और इसमें इस चैप्टर से जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके डायरेक्ट एग्जाम में आने वाले हैं उन सभी का हम लोग आंसर बहुत ही बेहतरीन तरीका से देखने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए दोस्तों, क्या बोला गया है? बोला गया है यहाँ पे कि उपभोक्ता उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह मार्च को। कब? पंद्रह मार्च को। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर दो देखिए, बोला गया है कि उपभोक्ता द्वारा शिकायत करने के लिए आवेदन शुल्क कितना लगता है? तो आपको पता होना चाहिए कि कोई भी उपभोक्ता अगर किसी भी प्रकार के वस्तु खरीदता है और उसकी शिकायत करना है तो इसका कोई चार्ज नहीं लगता है, यानी निःशुल्क है, यानी कि इनमें से कोई शुल्क नहीं लगता है, कोई शुल्क नहीं, एक भी रुपया नहीं लगता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, तो क्वेश्चन नंबर हम लोग थ्री देखेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे तो देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोला गया है? बोला गया कि भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे में। तो अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने। क्वेश्चन है कि स्वर्णाभूषणों की परिशुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए किस मान्यता प्राप्त चिन्ह का होना आवश्यक है? मतलब स्वर्ण का आभूषण आपको बनवाना है या लेना है तो उसकी परिशुद्धता को जांच करने के लिए कौन सा चिन्ह आवश्यक होता है देखना आपको, तो आपको पता होना चाहिए कि हॉल मार्क क्या होना चाहिए। हॉल मार्क्स देखकर आपको हॉल मार्क का चिन्ह देखकर ही सोना का आभूषण खरीदना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत में सूचना अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अक्टूबर दो हज़ार पाँच में। अक्टूबर दो हज़ार पाँच में दोस्तों भारत में सूचना अधिकार का अधिनियम पारित हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी? भारत उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई थी? तो इसका आंसर दोस्तों याद रखिएगा उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी। यदि किसी वस्तु या सेवा का मूल्य बीस लाख रुपए से अधिक तथा एक करोड़ रुपए से कम है तो उपभोक्ता कहाँ शिकायत कर सकता है? तो राज्य आयोग में। कहाँ कर सकता है? राज्य आयोग में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, हॉलमार्क शब्द चिन्ह लोगो, हॉलमार्क चिन्ह, हॉलमार्क शब्द का चिन्ह जो होता है, चिन्ह लोगो किस वस्तु की गुणवत्ता का प्रमाण है? तो सोने की आभूषण, सोने की आभूषण लीजिएगा तो उस पर हॉलमार्क्स का चिन्ह लगा होता है। ठीक है, उसकी गुणवत्ता का वही प्रमाण है कि अच्छा क्वालिटी का सोना है या नहीं। ठीक है, तो सोने की आभूषण में हॉलमार्क्स चिन्ह किसी वस्तु, उस वस्तु का क्या गुणवत्ता का प्रमाण है। ठीक है, सूचना अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो वैधानिक। कैसा? वैधानिक। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर कितना है? राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो आपको पता होनी चाहिए अठारह डबल जीरो ग्यारह चालीस डबल जीरो। ठीक है, तो ये आपका जो है राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर है, आप इसको नोट कर सकते हैं। सूचना का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? अभी आपको हम बताए थे ये क्वेश्चन, फिर से वही आ गया, वैधानिक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, सूचना प्राप्त करने का माध्यम है, क्या माध्यम है? कंपनी। क्या माध्यम है? कंपनी। सूचना प्राप्त करने का माध्यम क्या है? कंपनी। भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ था? तो आपको पीछे भी बताए थे इसका आंसर उन्नीस सौ तिरानवे। अगला, हमारे देश में उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये भी आपको बताए थे। हमारे देश में उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दिसंबर, 24 दिसंबर को। कब? 24 दिसंबर को। सर्वप्रथम किस देश में उपभोक्ता अधिकार की घोषणा की गई हुई थी? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में। सर्वप्रथम किस देश में उपभोक्ता अधिकारों की घोषणा हुई थी? संयुक्त राज्य अमेरिका में। उपभोक्ता आंदोलन के प्रवर्तक माने जाते हैं, कौन माने जाते हैं? तो राल्फ नादर। राल्फ नादर जो है आपका, राल्फ नादर ये उपभोक्ता आंदोलन के प्रवर्तक माने जाते हैं। उपभोक्ताओं के शोषण के मुख्य प्रकार हैं, माप तौल की कमी, मिलावट, भ्रामक प्रचार, ठीक है, ये सभी हो जाएगा, इनमें सभी आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, उपभोक्ता जागरूकता का नारा नहीं है। उपभोक्ता जागरूकता का नारा कौन नहीं है भाई? आज नगद कल उधार, ये नारा नहीं है। ये सब नारे हैं, ग्राहक सावधान, जागो ग्राहक जागो, है ना, अपनी अधिकार को पहचानो, ये सब नारा है। लेकिन आज नगद कल उधार ये नारा नहीं है उपभोक्ता जागरूकता का, ठीक है। गुणवत्ता का निदान नहीं है। देखिए तो गुणवत्ता का निदान कौन कौन करता है? ए I S I, Agmark, है ना, हॉल मार्क, यहाँ पे हॉल मार्क लिखना चाहिए था, यहाँ पे हॉल मार्क होगा, ठीक है, हॉल मार्क, तो ये सब हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे गुणवत्ता का निदान कौन नहीं करेगा? तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, बुल मार्क जो लिखा है ये आपका गुणवत्ता का निदान करने का कोई सिंबल नहीं है, ठीक है। उपभोक्ता जागरूकता आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो ये आपको पता होना चाहिए। उपभोक्ता जागरूकता आंदोलन का प्रारंभ हुआ कहाँ से हुआ था, ये इस पूछा गया है। तो इंग्लैंड में, कहाँ पे? इंग्लैंड में प्रारंभ हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारण है। उपभोक्ता शोषण के प्रमुख कारण क्या है? सूचना का अभाव, वस्तुओं की सीमित आपूर्ति, उपभोक्ताओं की अज्ञानता, ये सभी हो जाएगा इनमें, ठीक है। उपभोक्ता जागरण के लिए भारत सरकार का सबसे प्रचलित नारा क्या है? जागो ग्राहक जागो। आप टीवी पर भी बहुत बार पहले या रेडियो सुनते होंगे तो उसमें भी बताता था जागो ग्राहक जागो, ठीक है। तो यही जो है भारत सरकार का सबसे प्रचलित नारा था। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता राष्ट्रीय फोरम में अपील कर सकता है। उपभोक्ता राष्ट्रीय फोरम में क्या अपील कर सकता है? 20 दिनों के अंदर। उपभोक्ता राष्ट्रीय फॉर्म में, फॉर्म होगा, फॉर्म में अपील कर सकता है 30 दिनों के अंदर, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपभोक्ता शिकायत निवारण हेतु, उपभोक्ता शिकायत निवारण हेतु स्तरीय न्यायिक व्यवस्था बनाई गई है। त्रिस्तरीय, कैसी व्यवस्था बनाई गई है? त्रिस्तरीय, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय ने चिकित्सा व्यवस्था को, व्यवसाय को भी उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत एक सेवा घोषित कर दिया। कब? तो उन्नीस सौ पंचानवे में। तो बस दोस्तों, मैंने इसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए, अगर आप शुरू से अंत तक देखे होंगे तो बहुत सारा नॉलेज आपको मिला होगा। तो इस तरह से वीडियो पाने के लिए आप मेरे साथ बने रहिए। ये ये आपका अर्थशास्त्र का ये लास्ट चैप्टर था सोशल साइंस का। अब हम लोग हिस्ट्री को देखेंगे, ठीक है। इसी तरह से मैं सभी बुक्स का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव आपके लिए लेकर आऊँगा। बस मेरे साथ बने रहें। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों में शेयर करिए, ठीक है। बेल आइकन को घंटी को दबा लीजिए ताकि इस तरह से वीडियो आपको मिलता रहे। तो वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।